हेलो गाइज, question है हमारे the area of the triangle formed by the point P 0,1, Q 0,5 and R 3,4 तो इन तीनो points है जो triangle form होगा हमें उसका area find करना है तो हम पहले ये तीनो points को locate कर देते हैं coordinate axis में देखिए हमारी coordinate axis है, इसमें horizontal line x axis है, vertical line y axis है, ठीक है अब देखिए, first point है P 0,1, तो आप देखिए, इसका x coordinate 0 है और y coordinate है 1 तो ये point हमारे लाई करेगा y axis पे, ठीक है, तो ये point होगा, ये one unit distance है ये 2, 3, 4 और ये 5, ठीक है, similarly मैं x पे mark करते हूं distance, 1, 2, 3, 4, ओके तो देखिए, first step P 0,1, तो ये point इधर लाई करेगा, y axis पे ये point होगा P, next step Q 0,5, तो इसका भी x coordinate 0 है और y coordinate 5 है, तो ये point मैं लाई करेगा y axis पे, ठीक, तो ये होगा point Q, next step R 3, 4, तो इसके लिए क्या करेंगे, देखिए, दोनों positive हैं, तो ये first quadrant में लाई करेगा, तो x पे 3 units पे हम उपर move करेंगे, और y पे 4 पे हम move करेंगे left में, positive की तरफ, तो जहाँ ही intersect करेगा, ये point हो जाएगा हमारा, और this one is 3, 4, तो ये त्यनों points को आप join किए, तो ये triangle form होगा, देखिए, ये this one and this one, तो ये हमारे triangle form होगा है, P की वार, और हमें अब इस triangle जो form ठीक है, अब देखिए, triangle का area हम जानते हैं क्या होता है, यहां लिख लेती है, कि area of triangle होता है हमारा, half into base into height, ठीक है, अब देखिए, ये triangle हमारा form हो रहा है, P की वार, तो इसका जो base होगा, वो ये होगा distance, ये PR इसकी base होगी, और height हो जाएगी, इसकी ये value, ये इसको point में बो हो जाएगा, PQ और height होगी, AR, ठीक है, अब हमें PQ और AR basically find करना है, तो देखिए, PQ क्या distance है, P point है हमारा 0,1, और Q point है 0,5, तो हम यहां से easily PQ find कर सकते हैं, तो PQ क्या होगा, 0,5 से distance 0,1, तो देखिए, X coordinate सेम है, जिसकी distance ही देखिए, फूर यूनिट आ जाएगी, वनना आ 4 unit, तो यह distance होगी हमारी PQ की, तो यह आगे PQ की value 4 unit, ठीक है, next हमें देखनी है कि distance AR की, तो AR देखिए, यह line, जो A का coordinate क्या होगा, A का coordinate होगा, 0,4 और R का coordinate है 3,4, तो आप यह देखिएंगे, इनके जो ordinates हैं वो same है, मैं highlight कर देदा हूँ, इनके जो ordinates हैं वो same है, और जो different है, तो क्या होगा, कि यह line है AR, यह line parallel होगी, line x-axis के, ठीक है, और यह point अगर मैं origin mark कर रहा हूँ, और इस point को मैं बोल रहा हूँ, point D, यह line में ने बोला था, AR parallel होगी, AR is line parallel to x-axis होगी, ठीक है, और AR line equal होगी, OD के, ठीक है, ओके, और OD के distance क्या है, देखिए, OD हमारी line है यह, और D point है 3,0, तो इसकी distance हो जाएगी 3 unit, तो यहाँ से AR कह सकते हैं, 3 unit इसकी distance है, अब हमने PQ compute कर लिए, AR compute कर लिए, तो इस formula में substitute कर सकते हैं, देखिए, PQ है 4, और AR है 3, तो इसे हम simplify करेंगे, 2, 3 है 6, तो यहाँ जाएगा 6 square units, ठीक है, तो यह हमारा area of the triangle अब देखते हैं, इस correct option कुन सा है, देखिए, यह D option हमारा correct option हो जाएगा, 6 square units,